जय हिंद। क्या काला होना बुरा होता है और क्या गोरा होना अच्छा होता है? इंसान काला क्यों होते हैं और इंसान गोरा क्यों होते हैं? ये कालापन और गोरापन की वजह क्या है? वैसे देखा जाए तो काला और गोरा इंसान में ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है, सिर्फ एक ही चीज़ का फ़र्क है और ये जो फ़र्क है ये वीडियो के अंत तक आपको क्लियर पता लग जाएगा। तो बने रहिए वीडियो में। आज का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टेड होने वाला है क्योंकि आज हम skin यानी त्वचा के बारे में जानेंगे, जिसके ऊपर लड़कियां लाखों खर्च देती है। ऐसा सुनने को मिलता है कुछ हीरोइनों का मंथली क्रीम का प्राइस है एक लाख रुपया। तो ये सब क्रीम कहाँ जाते हैं? skin यानी त्वचा के ऊपर ही तो जाते हैं। सोचो एक लाख रुपया क्रीम के ऊपर उड़ जाते हैं, जिससे लगभग पाँच फैमिली का गुजारा हो जाएगा, पाँच फैमिली का महीने भर का राशन आ जाएगा। तो आइए थोड़ा सा skin के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। skin का अध्ययन को डर्मेटोलॉजी कहलाता है। आप कभी सोचे हैं शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? तो वो है skin. सबसे बड़ा senseorgan है skin. skin टच को, बाहरी वातावरण को, टेम्परेचर को, जिसे हम लोग गर्मी ठंड के बारे में महसूस कर पाते हैं, जिससे हमको गर्मी और ठंड के बारे में पता लगते हैं। देखो senseorgan पाँच है, आँख, जीभ, कान, नाक और त्वचा। ये पांच ऑर्गन हम लोगों को बाहरी विषय के बारे में जानकारी देता है। जैसे कि कान से हम सुनते हैं तो ये साउंड सेंसर हो गया। जीभ से हमको टेस्ट के बारे में पता चलता है। जीभ से टेस्ट, खट्टा, मीठा, नमकीन, इन सब टेस्टों के बारे में कौन बताता है? जीभ। तो पांच ऑर्गन के बारे में मैं अलग-अलग वीडियो में बताऊंगा, नहीं तो वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा। तो आज सिर्फ skin के बारे में ही जानते हैं। तो skin का अध्ययन को क्या कहलाता है? डर्मेटोलॉजी कहलाता है। तो शरीर का सबसे बड़ा अंग है ये skin. ये हमारे शरीर को छोटे-मोटे चोट से प्रोटेक्ट करता है, जीवाणु संक्रमण से हमारी अंदर का जो ऑर्गन्स है उसको रक्षा करता है। और इसका दूसरा काम है शरीर का तापमात्रा को यानी टेम्परेचर को नियंत्रण करना, विटामिन डी को ऑब्जर्व करना। सूरज से जो रोशनी आते हैं जिसे हम धूप यानी सनलाइट कहते हैं, हमारी त्वचा हमारी त्वचा का जो सेल है उस सनलाइट से विटामिन डी को ऑब्जर्व करते हैं। बीच पे देखना लोग धूप सेकते हैं तो धूप सेकने से विटामिन डी मिलता है हमें। skin यानी त्वचा के जीवन काल 28 दिन यानी 4 हफ्ता होता है। उसके बाद क्या होता है, वापस रिकवर होते रहते हैं। सांप को देखना, सांप क्या करता है, वो तो skin को चेंज ही कर डालते हैं, लेकिन हम इंसान जो है हमारे अंदर ही अंदर चेंज होते रहते हैं। तो skin का 7 लेयर होते हैं, मतलब त्वचा का 7 परत होते हैं, मगर त्वचा में मेनली 2 लेयर होते हैं। तो ये 2 परत के अंदर में ही सब कुछ होता है। बाहर वाला जो परत है उसका नाम है epidermis और अंदर वाला जो है वो है dermis. तो epidermis में 2 भाग होते हैं और dermis में 5 भाग होते हैं। तो कुल मिला के कितना हुआ, 7 भाग हो गया। तो बाहरी परत epidermis के बारे में पहले जानते हैं। epidermis हमारी त्वचा का जो बाहर का परत है, जो हमें आंखों से दिखती है, वो है epidermis. आप देखना किसी भी कारण से आपका skin का अगर ऊपरी भाग छिल जाए तो खून नहीं निकलता है, क्योंकि epidermis में क्या होता है, इसमें ब्लड नहीं होते हैं। तो बाहरी परत epidermis देखना आपके हाथ में पैर में जो skin है थोड़ा सा मोटा होता है, तो वो epidermis का मोटा परत होता है। सबसे ज़्यादा मोटा होता है आपके पैर के नीचे जो epidermis है वो सबसे ज़्यादा मोटा होता है। और ये epidermis में ही केराटिनोसाइट एंड मेलानोसाइट ये दो कोशिका पाया जाता है, यानी सेल पाया जाता है। तो त्वचा की बाहरी परत epidermis में केराटिनोसाइट और मेलानोसाइट कोशिका होते हैं। केराटिनोसाइट सेल कैरोटीन प्रोटीन को बनाते हैं। कैरोटीन प्रोटीन से बाल नाखून बनते हैं। तो नाखून को हड्डी मत समझ लेना कभी भी, हड्डी कैल्शियम से बनते हैं और नाखून जो है वो कैरोटीन प्रोटीन से बनते हैं। बाल भी कैरोटीन प्रोटीन से ही बनते हैं। और epidermis का दूसरा सेल मेलानोसाइट जो मेलानिन प्रोटीन को बनाते हैं, मेलानिन प्रोटीन के ज़्यादा होने से ही इंसान के रंग काला होते हैं। तो जो वीडियो के शुरू में बताया था इंसान काला क्यों होते हैं, तो उसका कारण है मेलानिन की उपस्थिति। मेलानिन की उपस्थिति ज़्यादा होने से ही इंसान काला होता है और मेलानिन की उपस्थिति कम होने से ही इंसान गोरा होता है। तो मेलानिन का काम क्या है, मेलानिन क्यों बनाता है epidermis? तो ये मेलानिन जो है ये क्या करता है, ये यूवी वेव यानी अल्ट्रावायलेट रे जैसे हमारी skin को रक्षा करता है। सूरज से जो रोशनी आता है उसमें होता है यूवी वेव्स। यूवी वेव्स हमारी skin में आने से skin को कैंसर होने का खतरा रहता है। यूवी वेव हमारी skin में पड़ने से skin में खतरा होने का चांस बढ़ जाता है। तो उससे कौन रक्षा करता है? ये मेलानिन। तो यूवी वेव से मेलानिन हमको बचाते हैं। तो काला और गोरा इंसान में सिर्फ एक ही चीज़ का फर्क है, वो है मेलानिन की उपस्थिति। जिसके skin काला है समझ लेना उसके skin में मेलानिन की मात्रा ज़्यादा है, मतलब जिसके skin में मेलानिन कम होता है वो थोड़ा सा गोरा होता है, बस और कुछ फ़र्क नहीं है। तो ये बाहरी परत epidermis हो गया। अब दूसरा लेयर dermis के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। dermis, dermis में पांच लेयर होते हैं। ये epidermis के नीचे होते हैं। इस dermis परत में ब्लड पाया जाता है। किसी भी कारण से अगर आपका dermis कटेगा तो ही खून निकलेगा। तो शरीर में जो बाल उगता है वो इस dermis लेयर से ही उगता है। इंसान के छाती में, पैर में जो बाल उगते हैं वो इस dermis से ही उगते हैं। तो dermis में कुछ ग्लैंड पाया जाता है, यानी कुछ ग्रंथियाँ पाया जाता है जिससे पसीना निकलता है। वो है पसीना वाला ग्लैंड, जिसे हम लोग स्वेट ग्लैंड कहते हैं। पसीना में लाइसोजाइम होता है, लाइसोजाइम नामक एंजाइम पाया जाता है और नमक पाया जाता है, तो इसलिए इसका टेस्ट नमकीन होता है, थोड़ा सा खट्टा टाइप का नमकीन। और दूसरा ग्रंथि का नाम है सेबेकस ग्रंथि। ये तेलीय ग्रंथि है। ये जो त्वचा से तेल निकलता है जिसे हम कहते हैं सीबम, ये नाक में पाया जाता है। नाक के ऊपरी भाग में जो त्वचा है उसमें देखना कुछ चिपचिपा टाइप की तेल निकल रही है। वो जो चपड़ चपड़ तेल निकलता है वो है सीबम। जो dermis है ये कीमती चीज़ है। जानवरों का ये dermis निकल के चमड़ी का जूता, बैग, पार्स, बेल्ट, चमड़ी का जैकेट ये सब बनाया जाता है। जानवरों का epidermis को हटा के इस dermis को काम में लिया जाता है। ये dermis को इंडस्ट्रियल काम में लिया जाता है। और dermis का लास्ट में है hypodermis. Hypodermis में शरीर का 50% फैट जमा रहते हैं।
और hypodermis जो है ये त्वचा को हड्डी के साथ और पेशी के साथ कनेक्ट करता है। तो त्वचा का बाहरी परत epidermis और अंदर का परत dermis. तो इतना समझ में आ गया। अब कुछ फैक्ट के विषय में जानते हैं। प्रति 6.5 सेमी स्क्वायर skin में 650 स्वेट ग्लैंड यानी 650 पसीने का ग्रंथि, 20 ब्लड के वाहक, 60,000 से भी ज़्यादा मेलानोसाइट और 1000 से भी ज़्यादा स्नायु का अवशेष होता है। स्नायु का काम है सेंस करना, टच को, गर्मी को, ठंड को, इस सब की फीलिंग स्नायु से ही होता है। अगर किसी भी कारण से त्वचा का एक तिहाई जल जाता है तो इंसान मर जाएगा, क्योंकि तब वायु में जो जीवाणु होते हैं उसको बॉडी रोक नहीं पाता। तो ये था senseorgan का सबसे बड़ा भाग skin. अब दूसरा चैप्टर में बाकी senseorgan के बारे में डिटेल में जानेंगे। Thank you so much, wish you all the very best.